नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए के हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, जो कि नई शिक्षा नीति पे तो आधारित हैं ही, साथ में सेमेस्टर प्रणाली पे भी आधारित है। तो सारे क्वेश्चन और आंसर मोस्ट इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए, जो कि आपके आने वाले दिनों में एग्जाम है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखेंगे, जिससे आप लोगों को पूरी क्वेश्चन और पूरे क्वेश्चन और पूरे आंसर जो मैं बताऊंगा वो अच्छे से समझ में आए। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, ये वीडियो आपको देखेंगे तो आपको काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जो कि आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये तो मैं कंफर्म कह सकता हूँ। तो बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ेंगे और एक एक क्वेश्चन और आंसर हम आपको बताएंगे, तो ध्यान से समझेंगे। वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, चाहे आप जिस भी यूनिवर्सिटी के छात्र हो, क्योंकि हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि बीए के छात्रों के लिए कंपलसरी है, ये आप सभी को मालूम है। पहला क्वेश्चन है, ध्यान से समझेंगे, मैं समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। अगर आप अच्छे से समझेंगे पूरे अंक आपको मिलेंगे। ये एग्जाम में आपके क्वेश्चन आएगा भक्ति काल से संबंधित, हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आएगा, चाहे वो जिस भी प्रकार का हो। तो अगर हो सकता है भक्ति काल का विभाजन भी आ जाए तो आप लोग को आसानी होगी। पहला क्वेश्चन है भक्ति काल का, यानी कि दो, एक नंबर इंपॉर्टेंट नहीं था इसलिए मैं दो से उठा रहा हूँ, ठीक है। फिल्टर करके सारे क्वेश्चन मैंने रखे हैं इस वीडियो में। लिखा है कि भक्त काल का विभाजन कीजिए, तो यानी भक्त काल का जो विभाजन है उसके बारे में बताइए, उसके बारे में लिखिए, वो हम आपको इसके आंसर में बताने वाले हैं, तो ध्यान से समझेंगे। उत्तर में लिखा है कि संवत 1050 विक्रमी के आसपास हिंदी कविता अपभ्रंश की गोद से निकलकर अपना स्वतंत्र पथ बनाने लगी थी। इसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें उछल, ठीक है, उछलखल क्षत्रियत्व, ठीक है, क्षत्रियत्व ने उसे वीरता के गीत प्रदान किए, किंतु मुसलमानों की भारतीय विजय ने वीर गाथाओं का युग समाप्त कर दिया। ध्यान दीजिएगा, हिंदू जन जीवन त्रस्त होकर एक अदृश्य शक्ति का आश्रय खोजने लगा जो अत्याचारों से उनकी रक्षा कर सके। ऐसी परिस्थितियों में भक्ति कवियों ने हिंदू जन जीवन की भक्ति की सुधा पिलाने के लिए भक्त काव्य की धारा प्रवाहित की। भक्तों के काव्य में निराकार ब्रह्मा साकार हो गया। हिंदी साहित्य के इतिहास में संवत 1375 से लेकर संवत 1700 विक्रमी का समय भक्ति काल कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, हिंदी साहित्य के इतिहास में संवत 1375 से लेकर 1700 विक्रमी का समय को भक्ति काल कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर यहीं पर आपको पकड़ने को मिल रहा, पकड़ लीजिए, ठीक है, यानी कि ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है। और लिखा है कि ध्यान दीजिएगा, लिखा है कि भक्तिकाल कहा जाता है। भक्ति धारा का, ठीक है, पर्यावासन श्रृंगार या रीत काव्य धारा में होता है। यह धारा संवत 1700 से लेकर 1900 विक्रमी तथा, ठीक है, 1700 से लेकर संवत 1900 विक्रमी तक प्रभावित होती रही है। इस भक्तिकाल में रीत काल को मिलाकर हिंदी साहित्य का मध्य युग कहा गया। ध्यान दीजिएगा, भक्तिकाल ठीक है, और रिक्त काल को मिलाकर हिंदी साहित्य का मध्यकाल कहा गया, ये ध्यान रखिएगा। तो ये मेन पॉइंट है जो कि भक्त काल का, ये मेन मेन पॉइंट आप लोगों को जरूर लिखने हैं एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी सॉरी नेक्स्ट यानी कि पैराग्राफ है, यानी कि नेक्स्ट पॉइंट है, इसी में लिखा है कि भक्त काल का उदय हिंदी जीवन के नरस्य से उत्पन्न हुआ। संवत 1400 के आसपास इस्लामी साम्राज्य की स्थापना की गई थी। राजनीतिक पराजय में देश की काया पलट गई थी। राजपूतों की शक्ति नष्ट हो गई थी। अब वीर गाथा लिखने का अवसर नहीं था। धर्म और संस्कृति की रक्षा के लिए हिंदू जनजीवन करुणामय भगवान की शक्ति की ओर झुका। दक्षिण भारत से भक्ति का एक स्रोत फूट पड़ा जिसमें शीघ्र ही समस्त, ठीक है दीजिए ध्यान दीजिएगा, शीघ्र समस्त देश को, ठीक है, अप्लावित कर दिया। वस्तुतः हिंदू और मुस्लिम, ठीक है, हिंदू और मुस्लिम के आपसी विद्रोह की नींव की भक्ति काल की परिणति थी। यानी कि आपको भक्ति काल का विभाजन मैंने इस क्वेश्चन में इसका आंसर बताने का पूरा प्रयास किया और समझाने का भी प्रयास किया। तो मेन मेन जो पॉइंट है वो आपको ध्यान में रखना है और समझ लेना है, और एक बार क्वेश्चन का आंसर पढ़ने से आपको नहीं आएगा, मैं पहले भी बता चुका, फिर से बता रहा हूँ। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप एक से दो बार, तीन बार, चार बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ध्यान में समझ लीजिएगा, तभी आपको आएगा इसका आंसर। ये मैं कह रहा हूँ, इस पे फोकस करेंगे तभी आएगा। ऐसे तो एक बार आप मैंने पढ़ दिया, आपने सुन लिया, मैंने समझा दिया, आपने समझ लिया, लेकिन इस तरह नहीं आएगा। दो तीन बार आप समझेंगे, पढ़ेंगे तभी आएगा, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, आप सभी को मालूम है, मैं बताना क्यों चाहूँगा, लेकिन बता दे रहा हूं फिर से, क्योंकि बहुत सारे छात्र न्यू जुड़ रहे हैं, तो मैं उनको बता दूं कि इस बार नई शिक्षा नीति के हिसाब से इस बार आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा यूनिवर्सिटियों में जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो सब्जेक्टिव बेस पे होने हैं कि लिखित एग्जाम होने वाला क्वेश्चन आएंगे और उत्तर पुस्तिका मिलेगी जिस पे आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन मिलेगा, आंसर लिखना होगा, ठीक है, मैक्सिमम यूनिवर्सिटियों में। और ये सारे क्वेश्चन जो मैं आज की इस वीडियो में बता रहा हूँ वो लघु उत्तरीय बेस के हैं, ठीक है। तीन पैट तीन मॉडल के क्वेश्चन आएंगे, हो सकता है चार मॉडल के आ सकते हैं। कुछ क्वेश्चन बहुविकल्पीय रहेंगे, कुछ अति लघु उत्तरीय, कुछ लघु उत्तरीय और कुछ विस्तृत उत्तरीय। तो इस वीडियो में जो बात कर रहा हूँ वो सारे लघु उत्तरीय बेस के क्वेश्चन हैं। इससे पहले मैंने लघु वो अति लघु उत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय भी बताए हैं, ठीक है। चलिए इसी में बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा पढ़ने में आप लोगों को प्रॉब्लम होगी, यानी कि थोड़ा आ, हल्का टाइप है यहाँ पे, तो हम आपको पढ़ के सुना देते हैं, ध्यान दीजिएगा। लिखा है कि भक्त काल हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग है, इस कथन को प्रमाणित कीजिए। अथवा यानी कि इस तरह भी क्वेश्चन आ सकता है। पहला क्वेश्चन तो इस प्रकार हो सकता है, भक्तकाल हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग है, इस कथन का प्रमाणित कीजिए। या फिर क्वेश्चन ऐसा भी हो सकता है कि भक्तकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है। तो दोनों क्वेश्चन का मतलब आंसर एक ही होगा आंसर, तो उस पर कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो आंसर में आप लोगों को लिखना है, क्योंकि लघु उत्तरीय बेस का ज़्यादा जाना है, यानी कि कम से कम डेढ़ पेज में तो लिखना ही है, लेकिन ज़्यादा नहीं जाना है क्योंकि विस्तृत उत्तर क्वेश्चन नहीं है। लिखा है कि भक्त काल में कबीर, जायसी, सूर एवं तुलसी जैसे प्रसिद्ध कवियों की दिव्यवाणी, ठीक है, देश में सर्वत्र छा गई। भक्तिकाल भाव, भाषा तथा शिल्प सभी दृष्टि से यह अन्य कालों की अपेक्षा अधिक श्रेष्ठ रहा है। इस युग के कवियों ने अपने काव्य में सुधारवाद, अध्यात्मकवाद, गुरु महिमा एवं ईश्वर महत्व को बड़ी ही स्पष्टता एवं मार्मिकता से प्रस्तुत किया है। भाव पक्ष एवं कला पक्ष की दृष्टि से भी इस युग का काव्य उच्च कोटि का है। इन्हीं कारणों से भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है। तो मेन पॉइंट पढ़े पकड़िएगा कि भक्ति काल में कबीर, जायसी, सूर, तुलसी इत्यादि जो प्रसिद्ध कवि थे, ठीक है, इन्होंने दिव्यवाणी देश में सर्वत्र छा गए, यानी कि पूरी तरह ये देश में छा गए अपनी कृतियों और अपने अच्छे ज्ञान की वजह से, ठीक है। तो ये पूरे देश में छा गए हैं। और लिखा है दूसरा पॉइंट, भक्ति काल भाव, भाषा तथा शिल्प सभी दृष्टि से या अन्य, ठीक है, कालों की अपेक्षा अधिक श्रेष्ठ रहा, यानी कि भक्ति का, यानी कि भक्ति की वजह से, भाव की वजह से, भाषाओं की वजह से, ठीक है, इन सभी दृष्टि को देखते हुए अन्य, यानी कि जो अन्य काल थे उनकी तुलना में ये बहुत ही उच्च रहा है, यानी कि उत्तम रहा है, श्रेष्ठ रहा है, ठीक है। इस युग के कवियों ने अपने काव्य में सुधारवाद, यानी काफी सुधार भी किया, अध्य-, उसको अध्ययन किया, ठीक है, गुरु महिमा एवं ईश्वर से महत्व, ठीक है, गुरु महिमा एवं ईश्वर महत्व को बड़ी ही स्पष्टता से, मार्मिकता से प्रस्तुत किया है, ठीक है, गुरु की महिमा को स्पष्ट करते हुए उसको मार्मिक वर्णन भी किया है। भाव पक्ष एवं कला पक्ष की दृष्टि से भी इस युग की का उच्च कोटि की, यानी कि काफी इसका विख्यापन हुआ, विख्यात हुआ। इस कारणों से, इन सभी कारणों की वजह से भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है। तो इस आंसर का मतलब आप लोगों को I hope पूरी तरह समझ में आ गया होगा। इसमें आप लोगों को ज़्यादा कोई मत्थेबाजी करने की ज़रूरत नहीं, मैंने बता दिया आंसर। इसी भाषा में आप लोग लिख देंगे तो पूरे के पूरे नंबर मिल जाएंगे। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है और मैंने अपनी भाषा में और भी आसान आप लोगों को समझा दिया। तो एक दो बार क्वेश्चन को और भी पढ़ लीजिएगा, पूरी तरह समझ में आएगा। कोशिश करूंगा कि सारे क्वेश्चन Telegram पे मैं डाल दूंगा, तो आप लोग बाद में पढ़ते रहिएगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भक्त काल की चार प्रमुख विशेषताएं लिखिए। तो भक्त काल की मुख्य क्या विशेष, क्या विशेष था भक्त काल में, वो लिखना है आप लोगों को। तो चलिए आंसर में आते हैं। लिखा है कि भक्त काल की प्रमुख विशेषताएं निम्नवत हैं या फिर निम्न है। लिखा है कि नंबर एक, भक्त कवियों ने ना तो राजश्रेय ग्रहण किया और ना उसका अर्थ या यश की ही, यानी कि ना उन्होंने राजश्रेय ग्रहण किया और ना उनका अर्थ या यश ही आकांक्षा थी कि उन्होंने स्वतः सुखा, ठीक है, सुखाय रचनाएं की, परंतु उनकी रचनाओं में व्यक्त समाज तथा राष्ट्र की उत्थान की भावना थी। हमारे भक्त कवि अकबर जैसे भारत सम्राट के समान ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसमें हमारे भक्त कवि अकबर जैसे भारत सम्राट के सम्मान तक को ठुकराने की त्याग भावना रखते थे। यानी कि जो प्रमुख कवि थे, जो भक्त थे, सम्राट यानी कि भारत के सम्राट के सम्मान के लिए, यानी भारत के जो सम्राट थे उनके सम्मान के लिए वो हर चीज़ को ठुकराने के लिए, त्याग देने के लिए भावना रखते थे। ठीक है, तो ये रही पहली विशेषता है जो कि इसमें एक आप लोगों को मैं सेंटेंस है या फिर आप लोग कह सकते हैं एक थोड़ा पैराग्राफ है, ये आप लोग समझ लीजिएगा, दोहा कुछ भी कह लीजिएगा अपनी भाषा में। लिखा है कि संतनन कहा सीख रीसो काम, ध्यान दीजिएगा, संतनन कहा सीख रीसो काम, आवत जात पहनिया टूटी बिसरे गयो हरिनाम। इसका मतलब ये है कि भक्त कवियों को समस्त विश्व सिया राममय था। ठीक है, भक्त कवियों को समरथ, ठीक है, समस्त विश्व सिया राममय था। उनकी इस भावना ने मानव मात्र के प्रति मैत्री का प्रसार किया है। ठीक है, और दूसरा जो इसी में है मेन विशेषता वो है भक्त कवियों के काव्य में आत्मसमर्पण की पवित्रता की भावना मिलती है। उन्होंने सर्वत्र ही अपना दैन दर्शन किया है। नेक्स्ट इसी में है, लिखा है कि भक्त कवियों के नाम की महत्व, ठीक है, महत्ता पर विशेष बल दिया। तुलसी ने तो राम से अधिक राम का नाम कहकर नाम के महत्व को राम से अधिक बढ़ाकर कहा है। ठीक है, ये रहा अगला विशेषता है। तो इसी में अगली विशेषता है, चार नंबर लिखा है कि भक्त कवियों ने गुरु की महत्ता स्वीकार की, कबीर ने गुरु को भगवान से बढ़कर कहा। यानी कि इसमें बताया जा रहा है कि जो कबीर दास जी थे उन्होंने गुरु जी का जो स्थान है वो भगवान के बराबर रखा है या फिर उनसे बढ़कर गुरु का स्थान दिया है। तो उन्होंने एक पंक्ति भी लिखी है जिसमें लिखा है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये पंक्ति भी आप लोग एग्जाम में आएगा क्वेश्चन तो लिख सकते हैं। तो आप लोग को ऐसा लिखेंगे तो एग्जामिनर समझ जाएगा कि हाँ छात्र को या फिर बच्चे को नॉलेज है। और उसमें आप लोगों को ये पंक्ति भी लिख देनी है कि हर रूठे गुरु ठौर है, गुरु रूठे नहीं ठौर। और लिखा है इसमें कि सूर के लिए श्री बल्लभ छठा बिन्नु, समस्त जगत में अंधकार ही अंधकार था। तुलसी ने कृप सिंधु नर रूप हरि कहकर बिन गुरु होए ना ज्ञान की घोषणा की। तो ये रही चार नंबर की मुख्य विशेषता जो कि आपको ध्यान ही रखनी है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट जो इनकी विशेषता उसके बारे में लिखा है कि भक्त कवियों के काव्य में लोकाचार तथा लोक संबंध एवं विभिन्न मत मंतराओं, ठीक है, मत मंतराओं और उपासनों पद्धतियों का समन्वय मिलता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, हो सकता है आपको देखने में थोड़ा इसमें क्योंकि इतना हल्का टाइप लिखा हुआ है इसलिए आपको प्रॉब्लम हो सकती है। फिलहाल इसको मैं Telegram पे डाल दूंगा तो आप लोग आसानी से बाद में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो ये रही भक्ति काल की जो प्रमुख विशेषताएं थी वो आप लोगों को I hope समझ में आ गए हो कि जो कि इसमें चार बताया था लेकिन मैंने पांच बता दिया है जो कि इसमें राइट हुई थी यानी कि लिखी हुई थी। तो आप लोग चार से पाँच लिख देंगे तब भी आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं है, एक भूल भी गए तो आप लोग लिख सकते हैं। तो मुख्य विशेषता है, तो टॉप लेवल का क्वेश्चन है तो ध्यान से इसको आप लोग समझ के जाइएगा, ठीक है। इसी में हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि ज्ञानाश्रयी एवं प्रेमा, ठीक है, प्रेमाश्रयी शाखा में अंतर बताइए। तो ज्ञानाश्रयी एवं प्रेमा, ठीक है, प्रेमाश्रयी शाखा में क्या अंतर है आपको लोगों को अभी मालूम हो जाएगा। तो इसमें आंसर भी लिख देना है कि ज्ञानाश्रयी एवं प्रेमा, ठीक है, श्रयी शाखा के कवियों में निम्नलिखित अंतर है जो कि आप लोगों को नीचे बताया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो ध्यान से समझेंगे। पहला जो अंतर है वो आपको देखने को मिलेगा। लिखा है कि ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि भारतीय अद्वैत दर्शन वेदांत के अद्वैतवाद से प्रभावित हैं, जबकि प्रेमाश्रयी शाखा पर इस्लाम के एकेश्वरवाद का प्रभाव है। यानी कि इसमें बताया रहा जा रहा है कि ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि जो हैं, ठीक है, वो भारतीय अद्वैत दर्शन वेदांत के अद्वैतवाद से प्रभावित हैं, जबकि प्रेमाश्रयी प्रेमाश्रयी शाखा पर इस्लाम के एकेश्वरवाद का प्रभाव है। ध्यान दीजिएगा। इसी में नेक्स्ट जो है अंतर वो है, ज्ञानाश्रयी शाखा में ज्ञान का स्थान प्रमुख था, प्रेम का स्थान गौण है, जबकि प्रेमाश्रयी शाखा में प्रेमाश्रयी शाखा में प्रेम का स्थान प्रमुख था तथा ज्ञान का स्थान गौण है। तो ज़्यादा आप लोगों को कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं, बस समझ लेना है, बस आप लोगों को अंतर समझ में आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, लिखा है कि ज्ञानाश्रयी शाखा में आत्मा और परमात्मा के मिलन में माया बाधक है, जबकि प्रेमाश्रयी शाखा में आत्मा परमात्मा के सम्मिलन में बाधक तत्व शैतान है, ठीक है। नेक्स्ट इसी में है, लिखा है कि ज्ञानाश्रयी शाखा के संतों का रहस्यवाद ज्ञानात्मक और जबकि प्रेमाश्रयी सूफी कवियों, ठीक है, सूफी कवियों का रहस्यवाद शुद्ध भावात्मक कोट का है। ये रहा नेक्स्ट अंतर। बढ़ेंगे अगले अंतर की ओर। लिखा है कि पांच नंबर अंतर लिखा है ज्ञानाश्रयी शाखा के कवियों के मुक्तक काव्य की रचनाएं की हैं। ध्यान दीजिएगा, ज्ञानाश्रयी शाखा के कवियों ने मुक्तक काव्य की रचनाएं की हैं, जबकि जो प्रेमाश्रयी शाखा के कवि थे उन्होंने प्रबंधक काव्य रचे हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसी में है अंतर, वो लिखा है ज्ञानाश्रयी शाखा के कवियों की भाषा फदकुड़ी या पंचमेल की खिचड़ी है, जबकि प्रेमाश्रयी शाखा के कवियों की भाषा लोक प्रचलित ठेठ अवधि है। तो ये रहे आप लोगों के, ये अंतर आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कवियों जो ज्ञानाश्रय की शाखा के कवि थे उनकी जो भाषा सधुक्कड़ी वो पंचमेल की खिचड़ी थी, जबकि प्रेमाश्रयी भाषा के जो कवि थे उनकी जो भाषा थी लोकाचेत ठेठ अवधि थी। तो ये रहे मुख्य अंतर जो कि प्रेमाश्रयी शाखा और ज्ञानाश्रयी शाखा में आप लोगों को समझने का प्रयास, मैंने समझाने का प्रयास किया, आप लोगों को समझ में भी आया होगा। नहीं आया तो एक दो बार वीडियो और देखेंगे, पूरी तरह समझ में आ गया होगा। जो भी मैंने क्वेश्चन आज के इस वीडियो में बताए पूरे के पूरे टॉप लेवल के हैं, आपके एग्जाम में पूरी तरह मददगार है। तो ध्यान से क्वेश्चन एक एक समझ के जाएंगे, आपको मदद काफ़ी मिलेगी। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करेगा, चैनल पे है पहली बार तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Telegram चैनल का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के साथ, तो तब तक के लिए जय हिंद।